Hello friends, good morning. घर में अगर आप एलोवेरा का पौधा लगा रहे हैं तो इसे लगाने का सही तरीका भी आपको जानना चाहिए। एलोवेरा का छोटा सा पौधा आपको कई तरह से फ़ायदा पहुँचा सकता है। एलोवेरा आसानी से प्रोपोगेट हो जाता है। एलोवेरा की जड़ों और पौधों के आसपास निकली छोटी छोटी पत्तियों के ज़रिए भी आप इस पौधे को लगा सकते हैं। इसके लिए प्लास्टिक के एक डिस्पोजल ग्लास में साधारण मिट्टी लें। इस मिट्टी के बीच में हाथ से गहरी जगह बनाएँ और एलोवेरा की पत्तियों के निचले हिस्से को मिट्टी में अच्छे तरीके से दबा दें। गिलास के निचले हिस्से में तीन चार छेद कर ले जिससे पानी जमा ना हो। पानी जमा होगा तो एलोवेरा का पौधा ग्रो नहीं करेगा और सूख जाएगा। पौधों को लगभग 50 दिनों के लिए शेड में रखें। इस पौधे में जब नई पत्तियाँ निकलने लगे तो इसे गमले में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। गमले में भी पानी को बाहर निकलने के लिए चार पाँच छोटे छेद बनाएँ, यानी ड्रेनेज होल का ख्याल रखें। अब इसमें मिट्टी डालें और एलोवेरा के पौधे को डिस्पोजल ग्लास से बाहर निकाल कर आप न्यू पॉट में शिफ्ट कर दें। लेकिन इसे कुछ दिनों बाद ही सूखी सीधी धूप में रखें। कुछ बातों का विशेष ध्यान रखें। मानसून या सर्दियों में एलोवेरा के पौधे को लगाना अच्छा होगा। सेकंड, एलोवेरा के पेड़ में ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती है। इसमें पानी तभी डालें जब मिट्टी सूख गई हो। ज़्यादा पानी डालने से एलोवेरा का पौधा खराब हो सकता है। तीसरी तीसरी और इम्पोर्टेंट बात यह है कि एलोवेरा के पौधे को ग्रो करने के लिए किसी भी तरह की खाद की ज़रूरत नहीं होती है। साधारण मिट्टी में ही इसे उगाया जा सकता है, लेकिन अगर आपको खाद डालनी है तो ध्यान रखें कि एलोवेरा में पड़ने वाली खाद में फॉस्फोरस की मात्रा अधिक हो। यानी आप ऐसे खाद का चुनाव करें जिसमें फॉस्फोरस बहुत ज़्यादा मात्रा में हो। फ्रेंड्स, क्या आपको पता है एलोवेरा के प्लांट में लगभग 95 परसेंट पानी होता है, इसलिए हल्का सा पाला या फिर बर्फ इन्हें जमा सकती है और ये खराब हो सकते हैं। अगर आप गर्म जगह पर रहते हैं और घर के बाहर एलो पौधे लगा रहे हैं तो ऐसी जगह चुने जहाँ समुचित सूर्य का प्रकाश आता हो। और आगे हम ये देखेंगे कि ठंड में एलोवेरा के पौधे का किस तरीके से हम ख्याल रखें। फ्रेंड्स, Alovera plant ट्रॉपिकल क्षेत्रों में पाए जाते हैं, परंतु यदि आप ठंडी सर्दीली जगह पर रहते हैं, जैसा कि अभी का मौसम है, तो आप छोटे सुंदर या तंदुरुस्त पौधे उगा सकते हैं और इन्हें घर के अंदर रख सकते हैं। Alovera plant मिट्टी सरस के गमले में लगाने चाहिए। ये पौधे शुष्क और गर्म रहना चाहते हैं, ना कि सर्द और ठंडे। इसलिए अभी सर्दियों में आप अपने एलो के पौधों को उठाकर घर के अंदर रख लीजिए। इसमें पानी तभी दे जब मिट्टी सूख जाए और हेल्दी एलोवेरा प्लांट नए छोटे पौधों को जन्म देते हैं, जिनमें आप तोड़कर नए पौधे उगा सकते हैं। एलोवेरा कटिंग से उगने वाला बहुत ही आसान पौधा है जिसे आप आसानी से प्रोपोगेट कर सकते हैं। फ्रेंड्स, ठंड में इन कुछ बातों का आप ध्यान रखेंगे तो आपके एलोवेरा की पत्तियाँ जो हैं वो बहुत ही बुशी और फ्लैशी होंगी। फ्रेंड्स, अगर आपने अपना Alovera plant पुनः दूसरे गमले में लगाया है यानी रीपॉट किया है तो इसे दो तीन दिन तक पानी देने से बचें। ऐसा करने से इसकी जड़ों को नई मिट्टी में जमने का समय मिल जाएगा। अगर आप अपने एलो पौधे से प्यार करते हैं तो वर्षा का पानी उपयोग करने का विचार करें। आपको पता है रेन वाटर हमारे प्लांट्स के लिए बहुत ही ज़्यादा लाभकारी होता है। रेन वाटर किस तरीके से हमारे प्लांट्स पर कर, काम करता है, इस पर हिंदी और इंग्लिश दोनों में कंप्लीट वीडियो मेरे चैनल पर है। आप जा फ्रेंड्स, सर्दियों के मौसम में इसमें फर्टिलाइजेशन यानी उर्वरक डालना सही नहीं होगा, क्योंकि पौधे जब ठीक से बढ़ नहीं रहे हैं तो ये इसका सही उपयोग नहीं कर पाएँगे। अप्रैल से सितंबर तक पौधे तेज़ी से बढ़ते हैं। इन महीने में आप इसे फर्टिलाइज कर सकते हैं। Thank you friends.